नमस्कार, आप देख रहे हैं kashish news. मैं हूं आपके साथ रुचिका राज। वैसे तो भाभी और देवर के रिश्ते को काफ़ी पवित्र माना जाता है, लेकिन इस रिश्ते को कलंकित किया है bihar के एक युवक ने। दरअसल bihar के आरा जिले के रहने वाले एक युवक ने इस रिश्ते को कलंकित कर दिया है और इसलिए हम ये कह रहे हैं क्योंकि कहानी ही कुछ अजीबोगरीब है। एक सनकी देवर जो कि अपनी भाभी के प्यार में अपनी पत्नी की हत्या कर देता है, गोली मारकर हत्या कर देता है, क्योंकि उसकी पत्नी बीच में आ रही थी, उसके प्यार के बीच में आ रही थी। हालांकि भाभी उससे प्यार नहीं करती थी, ये एक तरफा प्यार था, लेकिन एक तरफा प्यार ही भारी पड़ गया भाभी पर। बता दें आपको पूरी कहानी क्या है। इस कहानी की शुरुआत 2012 से ही हो गई थी जब दोनों की शादी हुई थी। बता दें कि जो बड़ी बहन और छोटी बहन दोनों की शादी एक ही जगह पर हुई थी, यानी कि जेठानी और देवरानी दोनों बहनें ही थी। लेकिन देवर की नज़र भाभी पर ठीक नहीं थी। वो अपनी भाभी से प्यार करने लगा, बेइंतहा प्यार करने लगा और इसका विरोध उसकी पत्नी लगातार करती थी, जिसे लेकर के उसे काफ़ी गुस्सा आता था, लड़ाई झगड़े भी होते थे। और एक दिन ऐसा हुआ जब वो अपनी पत्नी की गोली मारकर हत्या कर दिया। पूरी कहानी क्या है, आइए हम आपको विस्तार से बताते हैं। बता दें कि 20 वर्षीय पूनम कुमारी और उसकी बड़ी बहन पूजा कुमारी की शादी कृष्णा सिंह के दोनों बेटे जयराम और बड़े बेटे रमेश से 5 मई 2012 को धूमधाम से हुई थी। पूनम और पूजा दोनों सगी बहन हैं। पूजा बहन में बड़ी थी और वो बड़ी ससुराल में जेठानी थी, लेकिन शादी के बाद आरोपी जयराम का संबंध पत्नी पूजा से ज़्यादा उसकी भाभी से था। पूनम हमेशा इस अवैध संबंध का विरोध करती थी, जिसके चलते जयराम ने उसे अपने रास्ते से हटाने के लिए पूनम को गोली मारकर उसकी हत्या कर दी। इतना ही नहीं, ससुर कृष्णा सिंह की भी अपनी बहुओं पर नज़र गंदी थी, वो भी अपनी बहुओं पर गंदी नज़र रखते थे। बता दें कि आरोपी जयराम कुमार अपनी भाभी से प्यार करता था और उसकी पत्नी अक्सर इसका विरोध किया करती थी। इसे गुस्से में आकर मंगलवार की शाम उसने अपनी पत्नी की गोली मारकर हत्या कर दी। देवर के इस जुल्म की गवाह उसकी भाभी ही बनी, जो खुद उसके एक तरफा प्यार से परेशान थी। वहीं इसके बाद आरोपी अपने भाई और पिता के साथ मिलकर अपनी भाभी को भी मारने की प्लानिंग करने लगा। युवक की भाभी ने खुद पुलिस को इस मामले की पूरी जानकारी दी, जिसके बाद पुलिस ने हत्या के आरोप में पति, ससुर समेत 4 आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। इसके पास से हथियार में इस्तेमाल देसी पिस्टल और 4 मोबाइल फोन बरामद किए गए हैं। मृतका की पहचान 20 वर्षीय पूनम कुमारी के रूप में की गई है। तो ये खबर जो है वो आरा से आ रही है, जहां पर देवर अपनी भाभी से एक तरफा प्यार करता था और उसी प्यार को लेकर के उसने अपनी पत्नी की हत्या कर दी। हालांकि भाभी से जब इस पूरे बारे में पूछा गया, पुलिस पूछताछ कर रही है, तो पूछ-, पूछताछ में काफ़ी कुछ साफ होता हुआ नजर आ रहा है और उसकी भाभी का कहना है कि मेरी बहन की हत्या के बाद मेरे ऊपर, अ, प्लानिंग की जा रही थी, इसमें उसके ससुर, पति और देवर तीनों ही शामिल थे और ये प्लानिंग पूरी की जा रही थी कि कैसे अब उसकी भाभी यानी कि पूनम, अ, पूजा की भी हत्या कर दी जाए। लेकिन इसके पहले पुलिस को इस बात की जानकारी दी गई और वो बच गई हैं। तो ये मामला आरा से आ रहा है। और भी ऐसी खबरों के लिए कशिश न्यूज़ के साथ आप बने रहिए। धन्यवाद।